Good evening everyone, welcome to civil services study. Practice set number 484 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें ज्योग्राफी के प्रश्नों पर। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 484 तक पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा, अपना भी सोचना कि आंसर क्या हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी मृदा निक्षालन की क्रिया के पश्चात विकसित होती है? बताइए। निक्षालन की क्रिया के पश्चात विकसित होने वाली मिट्टी का नाम बता दीजिए इनमें से। शुष्क मृदा, लाल या पीली मृदा, लेटेराइट मृदा या फिर पोट में मृदा। क्या है इसका उत्तर? ऑप्शन नंबर सी, लेटेराइट मृदा। तो लेटेराइट मृदा का विकास जो है वो उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु प्रदेशों तथा मानसूनी प्रदेशों में होता है, अर्थात जिन क्षेत्रों में ऊंचा तापमान और भारी वर्षा होती है वहाँ। देखिए, उच्च तापमान और अधिक वर्षण के कारण लेटेराइट मृदा बनने की प्रक्रिया बहुत तीव्र गति से संपादित होती है और इस प्रक्रिया में बनी मृदा को लेटोसोल कहते हैं। देखिए, इस मृदा में ह्यूमस की मात्रा जो है वो कम होती है और अधिक वर्षा के कारण घुलनशील खनिज पदार्थों का जो है अपवहन तथा निक्षालन हो जाता है। दक्षिण भारत, मध्य प्रदेश, बिहार के पठारों के उच्च स्थलों पर पाई जाती है लेटेराइट मृदा, उसके निक्षेप। और यह जो मिट्टी है रबर और कॉफ़ी के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है और इस मिट्टी में मुख्यतः चाय, कहवा, रबर, सिनकोना, टेपिकोया, काजू, मोटे अनाज और मसालों की कृषि जो है वो की जाती है। यूपीएससी प्रश्न कर चुकी है 2013 में। स्टेटमेंट बना करके काजू और टेपिकोया की खेती की जाती है क्या लेटेराइट मृदा में? क्या स्टेटमेंट करेक्ट है? तो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का आर्कटिक में अनुसंधान केंद्र है? देखिए, अंटार्कटिका में भी है, अब आर्कटिक में भी है। आर्कटिक में कौन सा है? अंटार्कटिका में तीन है, तीन में से जो एक है वो तो बर्फ़ में दब गया, ठीक है, अब वो काम वाम नहीं करता है क्योंकि बर्फ़ ही इतनी पड़ती है वहाँ पर, ठीक है, बर्फ़ से ढका है पूरा का पूरा अंटार्कटिका। तो यहाँ जो उत्तर हो जाएगा वो सी डी हो जाएगा। हिमाद्री जो है वो आर्कटिक में अनुसंधान केंद्र है भारत का, और जो अंटार्कटिक में सबसे पहला गंगोत्री था ये तो बंद हो गया, मैत्री भारतीय चल रहे हैं। तो अगर देखा जाए तो ए बी सी जो है ये अंटार्कटिका में है और आर्कटिक में है हिमाद्री, तो डी है इसका आंसर। तो भारत का आर्कटिक अनुसंधान स्टेशन जो है, केंद्र जो है हिमाद्री है, वो याद रखिएगा। देखिए, बात करें भारती की, तो भारती अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित अनुसंधान केंद्र का नाम है। यह अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित तीसरा अनुसंधान केंद्र है। तो पहला कौन सा है? दक्षिण गंगोत्री, दूसरा कौन सा? मैत्री। इसके पहले दक्षिण गंगोत्री और उसके बाद मैत्री अनुसंधान केंद्र स्थापित किए जा चुके हैं। वर्तमान, ठीक है, बर्फ़ में दब जाने के कारण दक्षिण गंगोत्री सप्लाई बेस के रूप में प्रयुक्त हो रहा है, ठीक है, जबकि मैत्री और भारतीय अनुसंधान केंद्र जो है स्थायी रूप से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो दबा हुआ बर्फ़ में दक्षिण गंगोत्री। अगर पूछा जाए दक्षिण गंगोत्री में भारत के इन अनुसंधान केंद्रों को इनके आने से, इनके लगाने के या इनके स्थापित किए जाने के बढ़ते हुए क्रम में सजाइए, तो सबसे पहले आएगा दक्षिण गंगोत्री, उसके बाद आएगा मैत्री और तीसरे स्थान पर आएगा भारती, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। कश्मीर वैली हिमाचल के कांगड़ा और कुल्लू की घाटी स्थित है। पीर पंजाल श्रृंखला, धौलाधार श्रृंखला, महाभारत श्रृंखला में इनमें से कोई नहीं। देखिए कश्मीर वैली हिमाचल के कांगड़ा और कुल्लू की घाटी जो है वो पीर पंजाल और धौलाधर इन दोनों के बीच में स्थित है, तो उत्तर तो इसमें डी होना चाहिए फिर। तो पीर पंजाल और धौलाधर श्रेणी के मध्य में कश्मीर की प्रसिद्ध घाटी हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा और कुल्लू की घाटी स्थित है। यह क्षेत्र अपने हिल स्टेशनों के लिए प्रसिद्ध है। बहुत सारे पर्यटक देश विदेश से, अधिकतर देश से जो है वो जाते हैं इन जगह को देखने के लिए। और विदेशी पर्यटक अधिकतर कहाँ जाते हैं? वो ठंडे इलाकों से अधिक वो गर्म इलाके पसंद करते हैं। जितने मोनूमेंट्स वाले हैं ना, जैसे दिल्ली हो गया अपना, लाल किला, ठीक है, आगरे का ताजमहल, इन सब जगह जाते हैं अधिकतर। मोनूमेंट में खूब भीड़ लगी रहती है फॉरेनर की। ठंडे इलाकों में बहुत कम रहते हैं। ठंडे इलाकों में भारतीय रहते हैं क्योंकि वो लोग खुद ही ठंडे इलाके में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। देहरादून, कोटली दून, पोटली दून स्थित है। ट्रांस हिमालय महान हिमालय के बीच, मध्य या लघु हिमालय शिवालिक के बीच, महान हिमालय और लघु हिमालय के बीच। एक एक श्रेणी के दो दो तीन तीन नाम अलग अलग पूछा जा सकता है। ऊपर का महान हिमालय हिमाद्री हो गया, बीच का मध्य हिमालय और नीचे का हो गया बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय। तो मध्य हिमालय या लघु हिमालय और शिवालिक के बीच है, मतलब यहाँ पर है देहरादून, कोटली दून और पोटली दून। बी है इसका आंसर। तो देखिए मध्य हिमालय लघु हिमालय हिमाचल मध्य हिमालय लघु हिमालय हिमालय पर्वत तंत्र की जो है एक श्रृंखला है जो महान हिमालय के दक्षिण में और शिवालिक हिमालय के उत्तर में स्थित है। जैसे अभी डायग्राम बनाया ना, महान हिमालय के दक्षिण में और शिवालिक के उत्तर में, यानी इसके दक्षिण में ये हो गया, इसके उत्तर में ये हो गया, यहाँ पर है वो, ठीक है। इसे क्षेत्रीय रूप से कई नामों से जाना जाता है, जैसे कुमाऊं में इसको धौलाधर श्रेणी कहा जाता है, अरुणाचल प्रदेश में सिक्किम में इसको महाभारत श्रेणी कहा जाता है। देखिए शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच दून नामक घाटियाँ पाई जाती हैं। मध्य हिमालय और महान हिमालय के बीच दो प्रमुख घाटियाँ स्थित हैं, पश्चिम में कश्मीर वैली और पूर्व में काठमांडू वैली।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित देशों में से कौन सा देशों का युग्म एक दूसरे से बाब अल मंदेब जलसंधि द्वारा अलग होता है? ये इंपॉर्टेंट है, बाब अल मंदेब जलसंधि। बाब अल मंदेब यमन और जिबूती, ऑप्शन नंबर सी। तो बाब अल मंदेब अरबी प्रायद्वीप पर यमन और अफ्रीका के सींग पर जिबूती, इरिट्रिया और उत्तरी सोमालिया के बीच स्थित एक जलडमरूमध्य है जो लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ता है। निम्नलिखित गर्तों में से कौन सा पृथ्वी का सर्वाधिक गहरा भाग माना जाता है? गर्त को क्या बोलते हैं? ट्रैच बोलते हैं, ट्रैच, मेरियाना ट्रैच है इसका उत्तर सी। तो देखिए मेरियाना ट्रैच जो है विश्व का एक प्रमुख और बहुत ही गहरा महासागरीय गर्त है। यह पश्चिमी प्रशांत महासागर में मेरियाना द्वीप समूह से 200 किलोमीटर, मील में देखा जाए तो 124 मील पूरब में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। उच्च प्रकाश तीव्रता, मध्यम मात्रा में वर्षा, ग्रीष्म आर्द्र ऋतु और हल्की सर्दी और वन में चौड़ी पत्ती वाले पर्णपाती वनों की बहुलता निम्नलिखित में से कौन सा वन बायोम हो सकता है? उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, शीतोष्ण पर्णपाती वन, टैंका वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। इक्वेटर भूमध्य रेखा के आसपास वाला जो क्षेत्र होता है ना, उच्च प्रकाश तीव्रता, मध्यम मात्रा में वर्षा होती है वहाँ पर, ठीक है, तेजी से होती है और एकदम रुक जाती है। ग्रीष्म जो गर्म आर्द्र ऋतु पाई जाती है, गर्म आर्द्र ग्रीष्म ऋतु, हल्की सर्दी, वन चौड़ी पत्ती वाले और पर्णपाती वृक्षों की बहुलता, ठीक है। देखिए पत्तियां गिराते रहते हैं ये, फिर नए आते रहते हैं, इस तरह से हरे भरे दिखाई देते हैं, ठीक है। तो वर्षा वन ही है ये, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, ऑप्शन नंबर ए। तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसा क्षेत्र है जो भूमध्य रेखा के दक्षिण या उत्तर में लगभग 28 डिग्री के भीतर होता है। विश्व वन्यजीव निधि के बायोम वर्गीकरण के भीतर उष्णकटिबंधीय वर्षावन को उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन का एक प्रकार माना जाता है, ठीक है। इनको उष्णकटिबंधीय नम और चौड़ी पत्ती वाले वन भी कहते हैं और उन्हें विषुवतीय सदाबहार तराई वन के रूप में भी निर्दिष्ट किया जाता है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। अम्लीय वर्षा उत्पन्न होती है समुद्रों से जल के वाष्पीकरण से, हवा के आकाशीय बिजली से, हवा में आकाशीय बिजली से, विद्युत संयंत्रों से, जब गर्म हवा ठंडी वायु राशियों के ऊपर गति करती है, कुछ नहीं ऐसा। सी भी गलत है, डी भी गलत है, बी विद्युत संयंत्रों से।
कैसे? देखिए, विद्युत संयंत्र बड़ी मात्रा में बिजली उत्पादन करने के लिए कोयले जैसे जीवाश्मों का ईंधन करते हैं, ठीक है, जिसे सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड मुक्त करते हैं, ठीक है। इसके अलावा कारों से, ट्रकों से और बसों से नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड हवा में मुक्त होती है और यह प्रदूषक अम्लीय वर्षा के कारण बनते हैं। एसिड रेन बोलते हैं इंग्लिश में इसको। और जो लाइकेन के प्लांट होते हैं वो एसिड रेन इंडक्टर की तरह काम करते हैं, अम्ल वर्षा सूचक होते हैं वो, याद रखना। क्वेश्चन नंबर नौ पर आ जाइए। आर्द्रभूमि पारिस्थितिक तंत्र है स्थलीय और जलीय संयुक्त पारिस्थितिक तंत्र, जलाशय, झील, उष्णकटिबंधीय वन या फिर जलीय पारिस्थितिक तंत्र। क्या सही उत्तर होना चाहिए वेटलैंड के लिए? देखिए, इसका उत्तर सही हो जाएगा यहाँ पर स्थलीय और जलीय संयुक्त पारिस्थितिक तंत्र, ऑप्शन नंबर ए। तो नमी या दलदली भूमि वाले क्षेत्र को आर्द्र भूमि या वेटलैंड कहा जाता है। दरअसल वेटलैंड वैसे क्षेत्र हैं जहां भरपूर नमी पाई जाती है और इसके कई लाभ भी हैं, ठीक है। अब वेटलैंड में अगर वेटलैंड दिवस की, आर्द्र भूमि दिवस की अगर हम बात करें थीम की, तो आर्द्र भूमि दिवस 2020 की आपको थीम याद रखनी है, आर्द्र भूमि और जैव विविधता, मतलब वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी। और 21 की भी याद रखिए, आर्द्र भूमि दिवस 2021 की थीम क्या है? आर्द्र भूमि और जल, वेटलैंड एंड वाटर। ये इंपॉर्टेंट है PCS के लिए भी और यूपीएससी के लिए भी। और प्रत्येक वर्ष 2 फरवरी को जो है वो विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। प्रश्न क्रमांक संख्या 10 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से देश स्कैंडिनेवियन के नाम से जाने जाते हैं? कौन कौन से हैं इसमें बताइए। स्कैंडिनेवियन कंट्री कौन कौन से हैं? पोलैंड तो नहीं है, आइसलैंड है, नॉर्वे है, यूनाइटेड किंगडम नहीं है। ऊपर के दो ए और बी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक और दो। तो स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप में उत्तरी यूरोप के आने वाले देशों को स्कैंडिनेवियाई कंट्री कहा जाता है, देश कहा जाता है। इसमें नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क तीन आते हैं। इसके अलावा यदि इनमें हम जोड़ दें फिनलैंड, आइसलैंड और फेरो द्वीप समूह को, तो ये छः के छः संयुक्त रूप से नॉर्डिक कंट्री कहलाते हैं, याद रखना, ठीक है। नॉर्डिक कंट्री कौन कौन से? फिनलैंड, आइसलैंड और फेरो द्वीप समूह। और स्कैंडिनेवियाई कौन कौन से? नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। सुनामी आने का कारण है महासागर में हल्के भूकंप और भूस्खलन, महासागर में शक्तिशाली भूकंप और भूस्खलन। हल्के भूकंप से काम नहीं चलेगा, रेगिस्तान का तो छोड़ ही दीजिए, पर्वतों पे कहाँ आती है सुनामी? आती है पानी में, महासागर में। महासागर में शक्तिशाली भूकंप और भूस्खलन।
क्या होती है सुनामी और कैसे आती है? देखिए, जब धरती हिलती है, आसान भाषा में समझिए, जब धरती हिलती है तो भूकंप आता है, जब यही भूकंप समुद्र में आता है तो सुनामी बन जाता है, यानी समुद्र में उठा तूफान ही सुनामी कहलाता है। समुद्री तूफान को जापान में सुनामी कहा जाता है। जापानी भाषा में सू का मतलब समंदर और नामी का मतलब लहरें होता है। पूरी दुनिया में जापान को ही सुनामी के लिए सबसे ज़्यादा संवेदनशील इलाका माना जाता है। जापान में अब तक लगभग 200 बार सुनामी अपना कहर बरसा चुकी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। और अरेबियन सी और बंगाल की खाड़ी में जब आती है तो भारत के राज्य हिलने लगते हैं, मतलब परेशानियां पड़ने लगते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकीय तंत्र का कार्यात्मक पहलू नहीं है? ठीक है, जल ऊर्जा चक्र, खाद्य श्रृंखलाएं, जैव विविधता, जीवों के बीच अंतर संबंध यानी उत्पादक पौधे। क्या और लग रहा है इसमें? यही लग रहा है उत्पादक पौधे। ठीक है, ये सब मिलकर ही तो ये तीनों चीज़ें करते हैं। तो देखिए, उत्पादक या पौधे संगठनात्मक पहलू है, ना कि कार्यात्मक। ये मिलकर ही तो कार्यात्मक करेंगे, पौधे ये सब मिल जाते हैं तो कार्यात्मक, मतलब ऊर्जा चक्र में भाग लेते हैं, खाद्य श्रृंखला, ठीक है, जीवों के बीच विविधता, पोषक चक्र या जैव रासायनिक चक्र, विकास, ठीक है, उत्पादक हो गया, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, ये सब लोग मिलकर ऊर्जा चक्र बनाते हैं। ठीक है, और जीवों के बीच मतलब आपस में विविधता दर्शाते हैं, जैव रासायनिक चक्र, विकास, खाद्य श्रृंखला, फूड चेन बनाते हैं। तो ऑड वही था इसमें, बी वाला। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से देश दोहरे रूप से भू आबद्ध देश हैं या दोहरे रूप से स्थल अवरुद्ध देश हैं या डबल लैंडलॉक्ड कंट्री? पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में केवल दो ही देश जो हैं वो डबल लैंडलॉक्ड कंट्री हैं। डबल लैंडलॉक्ड कंट्री कौन कौन से होते हैं? जैसे कि एक देश है वो दो या दो से अधिक देशों से घिरा हुआ हो और वो दो या दो से अधिक जो देश हैं वो पहले से ही, मतलब वो भी जो है लैंडलॉक्ड होने चाहिए। ठीक है, जैसे कि उज्बेकिस्तान डबल लैंडलॉक्ड है, लिचेस्टीन डबल लैंडलॉक्ड है, पराग्वे सिंगल लैंडलॉक्ड है साउथ अमेरिका का। तो दो और तीन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो यूरोप में लिचेस्टीन दो भूमि से घिरे देशों, ठीक है, दो भूमि से घिरे देशों से घिरा हुआ है, मतलब पहले से ही जो देश लैंडलॉक्ड है, ठीक है। और वो लैंडलॉक्ड होगा कैसे कि उसके पीछे भी कोई देश होगा, समुद्र या सागर से उसकी सीमा नहीं लगी होगी। उज्बेकिस्तान जो है वो भी डबल लैंडलॉक्ड है। उज्बेकिस्तान जो है वो पांच देशों से घिरा हुआ है। ये कौन कौन से हैं? अफगानिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। और ये सारे के सारे कंट्री जो हैं ये खुद भी लैंडलॉक्ड हैं, स्थल अवरुद्ध देश हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। पनामा नहर निम्नलिखित में से किन जलाशयों या जल निकायों को जोड़ती है? पनामा, इसकी एक ट्रिक थी बचपन में, प्रशांत पनामा पीकर अटलांटिक महासागर में गिर गया, ठीक है। पनामा एक सिगरेट आती थी, शायद अभी भी आती हो, ठीक है। तो ये ट्रिक है, प्रशांत जो है पनामा पीकर अटलांटिक महासागर में गिर गया, तो अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो देखिए पनामा नहर जो है मानव निर्मित नहर है, ठीक है। इसको जलमार्ग बोल दो या जलयान नहर बोल दो, जो पनामा में स्थित है और प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। इस नहर की कुल लंबाई है बयासी किलोमीटर और इसकी चौड़ाई है नब्बे मीटर और न्यूनतम गहराई है इसकी बारह मीटर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। अंतिम प्रश्न है, एक वन्यजीव अभ्यारण्य का नाम बता दीजिए, कहाँ पर स्थित है ये? अमचांग वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? अमचांग वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के उसी राज्य में स्थित है जिस राज्य में स्थित है कांजीरंगा, जिस राज्य में पाया जाता है एक सींग वाला गेंडा, मतलब असम में है ये। तो देखिए अमचांग वन्यजीव अभ्यारण्य प्रकृति प्रेमियों के लिए एक वरदान है और यहाँ आपको पशु पक्षियों के दुर्लभ प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं। यह गुवाहाटी में स्थित है, असम के गुवाहाटी में, ठीक है। असम कहाँ? भारत में। और गुवाहाटी में भी कौन सी गुवाहाटी? गुवाहाटी के पूर्वी किनारे पर स्थित है। यह अभ्यारण्य दुर्लभ और लुप्तप्राय पक्षियों, ठीक है, और जानवरों की मेज़बानी के लिए जाना जाता है। यदि आप जाओगे यहाँ पर, ठीक है, इसके दर्शन के लिए, मतलब यहाँ घूमने के लिए, तो आपको जीवों की कुछ प्रजातियाँ वहाँ देखने को मिलेंगी। कौन कौन सी? जैसे कि चीनी व्रजदेही वहाँ आपको मिले, वज्रदेही आपको मिलेगा वहाँ पर, उड़न लोमड़ी मिलेगी, शर्मीली बिल्ली मिलेगी, असमिया मकाक मिलेगा मतलब बंदर, रीसस मकाक मिलेगा, कैप्ड लंगूर मिलेगा, हुकाक गिब्बन मिलेगा, ठीक है, जंगली बिल्ली मिलेगी, चीता टाइगर मिलेगा, नॉर्मल बिल्ली मिलेगी, चीता बिल्ली मिलेगी, ठीक है, पूरा ही है। तेंदुआ मिलेगा, हाथी मिलेगा, जंगली सुअर मिलेगा, सांभर मिलेगा, बार्किंग डियर मिलेगा यानी भौंकने वाला मृग, गौर मिलेगा और साही, ये सब जानवर जो है आपको वहाँ देखने को मिलेंगे। सारे के सारे ये तो मैमल हो गए, स्तनधारी हैं। तो ये पंद्रह प्रश्न थे ज्योग्राफी के, इनकी प्रैक्टिस एक बार तो कर ही लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है इसकी एक्सप्लेनेशन। धन्यवाद।